पैतृक मकान पर काका को कब्जा नहीं मिला तो षड्यंत्रकारी बन गया। काका अपने ही भतीजे को अपहरण और फिरौती की रच दी साजिश। एक युवक को दे दी सुपारी। युवक ने टीम बनाकर गुरुवार शाम लगभग 6 बजे महेश पाटीदार का अपहरण किया। अपहरण के बाद आरोपियों ने रखी 80 लाख फिरौती की मांग, मगर नहीं चली रतलाम के सिंघम एसपी गौरव तिवारी के आगे। षड्यंत्रकारी काका और आरोपियों की घटना के छह घंटे बाद ही धरा गए। पूरा मामला रतलाम जिले के गाँव दिवेल का है। एसपी गौरव तिवारी ने POLICE कंट्रोल रूम पर आयोजित पत्रकार वार्ता में बताया कि सैलाना थाना क्षेत्र के ग्राम दिवेल दिलीप पाटीदार निवासी गाँव दिवेल ने 5 मार्च की रात को POLICE को उसके बड़े भाई महेश के गायब होने की सूचना दी। दिलीप ने POLICE को जानकारी दी कि उसका भाई महेश कल शाम 6 बजे खेत पर ट्रैक्टर से जुताई करने गया था। रात 9 बजे दिलीप के पास दिल्ली से उसके पिताजी का फोन आया कि किसी ने उन्हें महेश के फोन से ही फोन लगाकर महेश का अपहरण करने और 80 लाख रुपए की फिरौती मांगने की धमकी दी है। सुनते ही दिलीप खेत पर पहुँचा तो वहाँ ट्रैक्टर खड़ा मिला, लेकिन महेश नहीं था। एसपी ने बताया कि घटना वाली रात पाँच आरोपियों ने महेश को कट्टा दिखाकर खेत से अगवा कर डेक्सन कार में बैठा लिया था। यहाँ से वे सीधे उसे चित्तौड़गढ़ की ओर लेकर निकल गए।
सैलाना थाने पर ये सूचना पहुँची कि महेश पाटीदार नामक व्यक्ति जो दिवेल गाँव का रहने वाला है, उसका आ, उसके फ़ोन से उसके पिताजी के फ़ोन पर एक कॉल आया जिसमें उसने बोला कि अगर आप अपने बच्चे को ज़िंदा देखना चाहते हैं तो 80 लाख रुपए रात ढाई बजे के पहले आप व्यवस्था कर लें, हम लोग फ़ोन करके दोबारा स्थान बताएँगे, वहाँ पहुँचाइए, अन्यथा आपका बेटा जीवित नहीं रहेगा। इस बात को लेकर थाना प्रभारी के पास सूचना पहुँची। तत्काल थाना प्रभारी ने इसको गंभीरता से लेते हुए अपहरण का मामला पंजीबद्ध किया और साइबर सेल की टीम को एक्टिवेट किया गया। साथ ही साथ जिले के थाना प्रभारियों को और पड़ोसी जिले के थाना प्रभारियों को एक्टिवेट किया गया। तो इसमें साइबर की मुख्य भूमिका रही। इनको ट्रैक करते हुए चित्तौड़गढ़ जिले के मडफिया, जो कि सांवरिया जी के पास में गांव है, वहाँ के एक ढाबे से इन लोगों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें वाहन में जो अपहृत व्यक्ति है महेश के साथ अन्य पाँच लोग गिरफ्तार किए गए। ये सभी जो पाँच लोग हैं कोई जावरा, मंदसौर आसपास के क्षेत्र के रहने वाले हैं। इसमें जो अपहरण का मुख्य कारण सामने आया है कि इसमें जो महेश पाटीदार है, इसके चाचा रामलाल, इनका आपस में ज़मीन विवाद चल रहा है। ज़मीन के विवाद को लेकर कोर्ट में केस चल रहा है। उस पर दबाव बनाने के लिए चाचा ने ही दिवेल का एक व्यक्ति है मुमताज़, जो कि अभी फरार है, उसके साथ मिलकर इस षड्यंत्र को रचा था और उसमें अन्य पाँच लोगों को पाँच लाख रुपए देने की बात भी डील हुआ था कि सफल हो पाए तो पाँच लाख रुपए उनको देंगे। इस बात पर इन लोगों ने घटना को अंजाम दिया। इस तरह कुल सात लोगों को POLICE ने अभी आरोपी बनाया है, जिसमें से छः लोग इंक्लूडिंग जो पीड़ित है उसका चाचा को भी POLICE ने गिरफ्तार कर लिया है। एक व्यक्ति मुमताज़ है जो अभी फरार है, जल्दी उसको गिरफ्तार कर लेंगे हम लोग।
रतलाम POLICE कंट्रोल पर एसपी गौरव तिवारी ने प्रेस वार्ता कर दिया खुलासा। खुलासा में एसपी ने बताया कि चित्तौड़गढ़ POLICE की मदद से छह आरोपियों सहित अपहृत युवक को भी बरामद कर लिया गया है। पूछताछ में पता चला कि सगे काका ने ही अपहरण की साजिश रची थी। आरोपियों ने युवक के पिता झब्बालाल को फोन पर रात ढाई बजे तक रुपए तैयार रखने और उनके बताए स्थान पर लाने की धमकी देकर फोन काट दिया। इसी बीच दिलीप की रिपोर्ट पर सैलाना थाना प्रभारी ने गंभीरता से लेते हुए एक टीम गठित की। टीम ने साइबर सेल की मदद से महेश के मोबाइल की लोकेशन लगातार सर्विलांस पर रखी। आसपास के जिलों को सूचना देकर नाकाबंदी भी करवाई। साइबर टीम को उनकी लोकेशन राजस्थान चित्तौड़गढ़ जिले के प्रसिद्ध सांवरिया सेठ मंदिर के पहले मंडफिया गांव की मिली। यहां चित्तौड़गढ़ POLICE द्वारा भी लगातार सभी वाहनों की सर्चिंग की जा रही थी। चेकिंग में आरोपियों को वाहन जब POLICE ने रोका, वैसे ही युवक ने हिम्मत दिखाते हुए उन्हें घटना की जानकारी दे दी। चित्तौड़गढ़ POLICE ने आरोपियों को दबोचते हुए सैलाना POLICE को रात में ही इनकी गिरफ्तारी की सूचना भेज दी थी।
और नौगांवा रोड से एक मारुति आई फोर व्हीलर, उसमें ये पाँच आदमी आए। वहाँ पे मेरे को आके खेत पे आके इन्होंने पूछा, बोले कि पड़ोसी के खेत का नाम लिया, बोले ये कहाँ पे गया? मैंने कहा कि ये तो घर का टाइम हो गया तो घर पे गया होगा। तो इन्होंने जैसे ही वो पड़ोसी का नाम लेते हुए डायरेक्ट ये मेरे पास में आ गए और इन पाँचों ने घेरा बना के मेरे सिर के ऊपर रिवाल्वर अड़ाई और बोले चुपचाप गाड़ी में बैठ जा वरना तेरे को जान से मार डालेंगे। और फिर उसके बाद मेरे को लेके ये गाड़ी में डाल लिया और मुँह पे कपड़ा वगैरह बाँध दिया इन्होंने।
गाड़ी में डाल लिया।
फिर मैं कुछ देख भी नहीं पाया कहाँ जा रहा हूँ, क्या कुछ कर रहा हूँ। नहीं, मैं गाड़ी में ही तो बिठा रखा था इन्होंने और ये गाड़ी से एक ही व्यक्ति उन POLICE वालों के सामने गए, सांवरिया जी, और बाकी सब गाड़ी में ही थे। उसके बाद वे POLICE वाले सब गाड़ी में पूरी उनको सांवरा जी थाने पे लेके गए।
उस समय तुमने बताया।
उस समय मैंने फिर बताया उनको मेरे साथ में ऐसी ऐसी घटनाक्रम घटी और मेरे को किडनैपर करके लाए हुए हैं ये। वहाँ से फिर उन्होंने
और तो आपके मोबाइल से इन्होंने फ़ोन भी लगाया था?
जी मेरे मोबाइल से फ़ोन लगाया इन्होंने मेरे फादर को, बोले कि आपके बेटे की बच्चे की जान यदि अगर सुरक्षित चाहते हो तो 80 लाख रुपए लेके तैयार रख लेना।
किसको लगाया फ़ोन? क्या क्या बोला इन्होंने?
महेश पाटीदार ने बताया कि शाम लगभग छह बजे ट्रैक्टर लेकर खेत गया था। नौगामा रोड पर कार खड़ी कर खेत पर पाँच लोग किसी का नाम लेकर आए। महेश ने बताया कि इस नाम का यहाँ कोई नहीं है, तो एक युवक ने मेरे सर पर पिस्टल तानकर आंखें पर पट्टी बांधकर कार में बिठाकर ले गए थे। इससे मुझे कुछ नहीं दिखा। Bureau report, Dabang news.